हेलो दोस्तों, नमस्कार, वेलकम एक बार फिर से आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। तो दोस्तों आप देख रहे हैं vacancy era education और आज मैं एक और अच्छी अपडेट आप लोगों के सामने रखने वाला हूँ। खासकर उन स्टूडेंटों की बात हम करेंगे जो काफ़ी दिनों से कमेंट कर रहे हैं कि हमारे पास ये ट्रेड है और हमारी ये भर्ती कब आएगी। तो दोस्तों कुछ वैकेंसियाँ हैं अलग-अलग लिमिटेड कंपनियों से जो छोटे या बड़े पदों पे हर वक्त वैकेंसियाँ निकालता रहता है, जिसकी जानकारी ज़्यादातर स्टूडेंटों को नहीं होती है। आज हम उसकी ही बात करने वाले हैं। अगर आपको इसकी अपडेट मिल चुकी है तो अच्छी बात है, अगर नहीं मिली वो विद्यार्थी इस चैनल को या फिर इस नोटिफिकेशन को ज़रूर देखें। आपको अच्छा लगे तो इसको लाइक कीजिएगा और जो विद्यार्थी हमारे चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज़ एक बार सब्सक्राइब बटन ज़रूर दबाइएगा, हो सके कि आपके लिए कोई भी अपडेट अच्छी हो। तो यहाँ पे हम शुरुआत करने वाले हैं मिश्र धातु निगम लिमिटेड के ऊपर, जहाँ पे भारत के बड़े-बड़े जो निर्माण क्षेत्र हैं, जिनमें ये आपको बता दें मिश्र धातु के अंदर जो ये पार्ट्स वगैरह मैकेनिकल की जो चीज़ें होती हैं उनका निर्माण यहाँ पे किया जाता है। तो यहाँ पे असिस्ट, असिस्टेंट और वर्कर की भर्तियाँ निकली हुई है, जिसके अंदर सिर्फ आईटीआई और 10वीं की ही क्वालिफिकेशन मांगी गई है। क्वालिफिकेशन इसलिए मांगी गई है 10वीं की ताकि वो विद्यार्थी आईटीआई पास का है, यानी कि 10वीं के बाद आईटीआई होना ज़रूरी है। जो और आईटीआई के साथ सर्टिफिकेट किस ट्रेड से रिलेटिव है ये भी आपको मैं ध्यान में रखते हुए इसे आप आवेदन करेंगे। मैं सबसे पहले नोटिफिकेशन क्लियर करवाने से पहले यहाँ पे कुछ बातें क्लियर करवा दूँ। भारत के सभी विद्यार्थी इस वैकेंसी में आवेदन कर सकते हैं, ये किसी राज्य से नहीं निकली हुई है, ये एक लिमिटेड कंपनी है, महारत्न कंपनियों में से एक बड़ी कंपनी है जिसमें आप लोग आराम से आवेदन कर सकते हैं। बाकी स्टूडेंटों की हम बात करें जिनके पास इसकी क्वालिफिकेशन नहीं है, तो दोस्तों आपके लिए और कोई अपडेट ज़रूर मिलेगी। तो ये सरकारी है, परमा परमानेंट जॉब मिलने वाली है, इसमें एक्सपीरियंस भी होगा कुछ पोस्टों के लिए और जो एक्सपीरियंस है उसका पूरा फ़ायदा उठा सकते हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज की इस अपडेट को। तो हम इसके ऑफिशियली नोटिफिकेशन पे मैं लेके चलूँ तो ये देखिएगा, इसका ऑफिशियली नोटिफिकेशन है जो पूरा एक पेज का है। अब आपको इसको डाउनलोड करना है, ये भी मैं आपको दिखा दूंगा कैसे आपको इसको अपने मोबाइल से या फिर अपने लैपटॉप से कैसे इसे प्राप्त करना है। ओपनिंग देखिएगा ट्वेंटी जो ग्यारह नवंबर सॉरी इक्कीस नवंबर बीस नवंबर है उसके बाद यहाँ पे हुई है। इसमें आप लोग कट ऑफ के अनुसार रिक्वायरमेंट परमानेंट जॉब के लिए आप यहाँ पे 20 नवंबर से अप्लाई कर सकते हैं। एडवर्टाइज विज्ञापन की इसमें जानकारी दी हुई है, लेकिन आपको बता दें इसमें अभी तक आवेदन प्रक्रिया के बारे में कोई चर्चा नहीं हुई है, बस एक नोटिफिकेशन जारी किया है संस्था ने, जिसके अनुसार आप लोग आवेदन और इसकी तैयारी कर पाएंगे।
इसमें वही स्टूडेंट आवेदन करेंगे जिनके पास एक क्वालिफिकेशन होगी। देखिएगा यहाँ पे सीधे लफ्ज़ों में 20 पोस्ट हैं, जिसमें जनरल की 9 पोस्ट हैं, ईडब्ल्यूडी की 2 है, ओबीसी की 5 है, एससी की 3 और एसटी की 1 पोस्ट है। यानी कि यहाँ पे सभी कैटेगरी को इन्वाइट किया गया है। एस एस सी प्लस में आईटीआई यानी कि फीडर, ओनली फॉर फीडर को ही अलाउ किया गया है। ध्यान रखिएगा, अगर आपके पास फीडर की ट्रेड है वही स्टूडेंट इसमें अप्लाई करेगा। जिसके पास आईटीआई है और इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल है वो स्टूडेंट इसमें आवेदन नहीं कर पाएंगे। एक बार फिर से रिपीट किया जाता है कि अगर आपके पास फीडर की ट्रेड है और इसके साथ विथ में एक अप्रेंटिस का या सर्टिफिकेट है या इससे रिलेटिव एक्सपीरियंस है तो आप इसमें ज़रूर अप्लाई कर सकते हैं और चौबीस हज़ार से अधिक तक सैलरी पर मंथ के रूप में प्राप्त कर सकते हैं। अट्ठारह से तीस वर्ष तक का विद्यार्थी ही इसमें आवेदन करेगा। इसमें आपको सिलेक्शन प्रोसेसर की बात करें तो किसी प्रकार का कोई रिटन टेस्ट नहीं देना होगा, एकदम सीधी भर्ती होगी। सीधी भर्ती की बात किया जाए तो आपको यहाँ पे इंटरव्यू के लिए इन्वाइट किया जाएगा। इंटरव्यू के लिए इन्वाइट किया जाएगा जिन विद्यार्थियों को किया जाएगा जिनके पास एक क्वालिफिकेशन होगी। तो दोस्तों सबसे पहले अप्लाई कीजिए। अप्लाई करने के बाद आपको इंटरव्यू के लिए इन्वाइट किया जाएगा। उसके बाद आपको इसे सिलेक्शन प्रोसेस के अनुसार जॉब मिलने वाली है। जॉब तीन दिसंबर तक आप इसे सबमिट करवा सकते हैं। तीस दिसंबर को सॉरी तीन दिसंबर को इसका आपको इंटरव्यू के लिए इनवाइट भी किया जाएगा। तो यानी कि हैदराबाद में आप इसका इंटरव्यू दे पाएंगे। तो दोस्तों ये है इसका विवरण। I hope कि आप सभी को ये क्लियर हो चुका होगा और फिर भी किसी को डाउट हो तो आप हमें कमेंट में लिख सकते हैं। अब मैं इसमें बात करूं इसकी ऑफिशियली वेबसाइट पे जहां से आप लोग इसका नोटिफिकेशन प्राप्त करना चाहेंगे। कई स्टूडेंट ऐसे होते हैं कि हमें इसका ऑफिशियली नोटिफिकेशन दीजिए या फिर आप खुद भी स्वयं देख सकते हैं। मैं आसान तरीके से आपको यहाँ पे सिंपल ही आपको बता दूं, आप इसकी ऑफिशियली वेबसाइट पे जाएंगे तो इसकी ऑफिशियली वेबसाइट पे मेनू पे क्लिक कीजिएगा। मेनू पे क्लिक करने के बाद करियर का ऑप्शन होगा जिसे आप ओपन करेंगे तो आपके सामने वो लेटेस्ट नोटिफिकेशन होगा, वो सबसे पहले आपको यहाँ पे मिलने वाला होगा। तो यानी कि दोस्तों आप इसका जो नोटिफिकेशन है, डाटा है, वो सारा यहीं से आप प्राप्त कर सकते हैं। लेटेस्ट ट्रेडिंग में जो है अभी उसकी बात कर लो या फिर जो भी है आप यहाँ से प्राप्त कर पाएंगे। तो दोस्तों ये देखिएगा, ये लाइनिंग में है, फर्स्ट लाइनिंग में आपको यहाँ पे मिल जाएगा ऑफिशियली नोटिफिकेशन। और फिर भी आपको डाउट हो या फिर नहीं मिल पा रहा तो आप हमें कमेंट में लिख सकते हैं, हम आपको ज़रूर देंगे इसका ऑफिशियली नोटिफिकेशन। इसकी ऑफिशियली वेबसाइट का लिंक आपको नीचे दिया जाएगा जिससे आप लोग जानकारी के अनुसार इसमें आवेदन कर पाएंगे। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। अगली भर्ती के साथ मैं फिर शुरुआत करूँगा। Thank you दोस्तों, जय हिंद दोस्तों।